अब हम क्या करेंगे, हमारी React Native की एप्लीकेशन में जो है रिएक्ट नेविगेशन का इस्तेमाल करने वाले हैं। जैसे कि अगर आपने क्रिएट रिएक्ट ऐप को देखा होगा, उसमें हम क्या करते थे, रिएक्ट राउटर डॉम का इस्तेमाल करते थे। लेकिन हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, रिएक्ट नेविगेशन का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि मोबाइल एप्लीकेशन के लिए रिएक्ट नेविगेशन के नाम से पैकेज है, आपको इसका यूज़ करना पड़ता है। कैसे इसका यूज़ करेंगे, बहुत सिंपल है। आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जा सकते हैं, react navigation dot O R G. यहाँ से आप इसका ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन देख सकते हैं। जैसे कि रीड डॉक पर अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको ऑप्शन मिलेगा गेट स्टार्टेड, कैसे आप जो है अपनी React Native की एप्लीकेशन में रिएक्ट नेविगेशन को यूज़ कर सकते हैं। तो सारा सेटअप आपको यहाँ से देखने मिल जाएगा। देख सकते हैं आप प्रीरिक्विजिट्स क्या है, क्या क्या चीज़ें आपको चाहिए। तो बाय डिफॉल्ट तो सारी चीज़ें अपने पास है। इनकेस अगर आप टाइप स्क्रिप्ट यूज़ कर रहे हैं ना, तो उसका वर्जन 4.1 होना चाहिए। हम तो यहाँ पर टाइप स्क्रिप्ट यूज़ नहीं कर रहे, हम नॉर्मल वेनिला जावास्क्रिप्ट का यहाँ पर इस्तेमाल करने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, रिएक्ट नेविगेशन स्लैश नेटिव इस पैकेज को डाउनलोड करना है। और इस पैकेज को आप जो है N P M J S पे भी सर्च कर सकते हैं। अगर आपको N P M J S नहीं पता ना, तो सिंपली आप क्या करें, गूगल में सर्च करें या फिर डायरेक्टली भी आप सर्च कर सकते हैं N P M J S dot com. जैसे गूगल होता है वैसे ही पैकेजेस को सर्च करने के लिए देखिए N P M J S का जो है सर्च इंजन है। यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, खुद के पैकेजेस को भी डिप्लॉय कर सकते हैं या फिर बने बनाए पैकेजेस को डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ रिएक्ट नेविगेशन, इतना लिख के मैंने सर्च किया। अगर आपकी स्पेलिंग सही है तो एग्जैक्ट मैच आपको देखने मिल जाएगा, नहीं तो आप क्या कर सकते हैं, काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको इसमें मिलेंगे, आप इनमें से कोई भी एक सेलेक्ट कर सकते हैं जो भी अगर आपको सही लगता है। जैसे देखिए React Native नेविगेशन, ये भी एक काफ़ी पॉपुलर पैकेज है और यहाँ से आप उसको देख सकते हैं। काफ़ी सारी चीज़ें आपको मिलती हैं, इन डेप्थ यहाँ पर नॉलेज मिल जाती है। इसकी repository, home page, weekly downloads, इसका वर्जन क्या चल रहा है, लाइसेंस, साइज कितना है, कितने इशू है, तो ये सारे स्टैट्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो कैसे यूज़ करना है उसका भी डॉक्यूमेंटेशन मिल जाता है। और ये डाउनलोड मत करिए, सिर्फ मैंने आपको डेमो के लिए बताया है। दूसरे कोई भी हम पैकेजेस सर्च करेंगे ना तो बराबर से शो करेगा। अभी फिलहाल हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर रिएक्ट नेविगेशन का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आप क्या करें, पहले शुरू जो है ना इस कमांड को कॉपी कर लें। कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है, वापस आना है विजुअल स्टूडियो कोड में और बैकग्राउंड में मेरे पास एप्लीकेशन रन है, देख सकते हैं आप। तो आप क्या करें, थोड़ी देर के लिए इस एप्लीकेशन को क्लोज कर लें, कंट्रोल सी, तो हमारा सर्वर स्टॉप हो जाएगा, सी एल एस। और इसके बाद में आप क्या करें, इस कमांड को पेस्ट कर दें, npm install। थोड़ा सा इसको भी मिनिमाइज कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे। npm install at the rate react dash navigation slash native, इस कमांड को यहाँ पर ऐड करना है। उसके बाद में आप एंटर प्रेस करिए तो रिएक्ट नेविगेशन आपके React Native की एप्लीकेशन में इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। छोटा सा पैकेज है, ज़्यादा टाइम नहीं लेगा। मेक श्योर आप जो क्लाइंट डायरेक्टरी के अंदर हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फटाक से ये डाउनलोड हो रहा है और ऑलमोस्ट ये डाउनलोड हो चुका है। तब तक हम क्या कर लेंगे, इसका डॉक्यूमेंटेशन देख लेंगे एक और बार। नीचे स्क्रॉल करिए, उसके बाद में देखिए आपको और दो पैकेजेस को जो है डाउनलोड करना पड़ता है। अगर आप ये डाउनलोड नहीं करेंगे तो हो सकता है लेटर आपको जो है प्रॉब्लम देखने मिले। सो मेक श्योर आप इसको भी क्या करें, डाउनलोड कर लें। ये पैकेजेस को आपको सिंपली यहाँ से कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आएंगे वापस वी एस कोड में और प्रीवियस पैकेज यहाँ पर डाउनलोड हो गए। इसके बाद में हम क्या करेंगे, इसको क्लियर कर देते हैं पहले शुरू सी एल एस, फिर इस कमांड को पेस्ट कर देंगे। इसमें देखिए हम क्या कर रहे हैं, React Native स्क्रीन्स को और React Native safe area context को जो है इंस्टॉल कर रहे हैं। तो रिएक्ट नेविगेशन को काम करने के लिए ये पैकेजेस भी लगते हैं। सो आप इसको भी जो है इंस्टॉल कर ले, इतना लिख के आप एंटर प्रेस करिए तो ये पैकेजेस भी जो है डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएंगे। देख सकते हैं आप यहाँ पर ये पैकेज भी इंस्टॉल होना स्टार्ट हो गए। काफ़ी छोटे पैकेजेस हैं तो फटाक से ये डाउनलोड हो गए। चलते वापस डॉक्यूमेंटेशन में, नीचे स्क्रॉल करिए। अब आप इनको कैसे यूज़ कर सकते हैं सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। आपको एक कंटेनर बनाना पड़ता है, जैसे कि अगर आपने रिएक्ट राउटर डॉम को देखा होगा ना, तो उसमें हम क्या करते हैं, राउट्स के नाम से कंटेनर बनाते हैं। तो सेम उसी तरीके से आप क्या करेंगे, यहाँ पर भी एक कंटेनर बनाएंगे और इस कंटेनर के अंदर आप क्या कर सकते हैं, राउट्स को डिफाइन कर सकते हैं। लेकिन राउट्स हम कैसे बनाएंगे, तो उसके लिए आपको एक और पैकेज लगता है। यहाँ पे अगर आप नोटिस करेंगे तो देखिए हेलो रिएक्ट नेविगेशन का एक ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करिए। इसके बाद में देखिए आपको एक स्टैक के नाम से एक और जो है पैकेज को डाउनलोड करना पड़ता है। और जैसे आप इसको डाउनलोड करेंगे, पहले शुरू क्या करेंगे, इस कमांड को भी कॉपी कर लेंगे। चलते वापस वी एस कोड में और इसको क्लियर कर देता हूँ मैं सी एल एस, और इस कमांड को पेस्ट कर देंगे N P M install at the rate react dash navigation slash native stack, इतना लिख के आप इंटर प्रेस करिए। ये पैकेज भी जो है आपकी क्लाइंट डायरेक्टरी के अंदर जो है इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। छोटा छोटा पैकेज है, ज़्यादा टाइम नहीं लेगा। देख सकते हैं आप ये डाउनलोड हो गया। इसको आप चेक भी कर सकते हैं, कहाँ पे चेक करेंगे, पैकेज जेसन फाइल में आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे हमारी पैकेज जेसन फाइल, और अगर आप अभी डिपेंडेंसी में आएंगे तो देखिए यहाँ पर रिएक्ट नेविगेशन नेटिव और नेटिव स्टैक दोनों डाउनलोड हो गए। उसी तरीके से देखिए सेफ एरिया कॉन्टेक्स्ट और स्क्रीन जो है डाउनलोड हो गए। तो जो भी डिपेंडेंसी हमको डाउनलोड करनी थी सारी चीज़ें यहाँ पर डाउनलोड हो गई। फिर से हम क्या करेंगे, हमारी एप्लीकेशन को रन कर देंगे पहले शुरू, तो सी एल एस, और उसके बाद में आपको लिखना है वापस से N P M start command, तो फिर से हमारा जो है सर्वर रन हो जाएगा। फिर से हमारे पास एक क्यू आर कोड आएगा, आप चाहे तो अपनी मोबाइल में इसको ओपन कर सकते हैं या फिर अगेन आप जो है एमुलेटर में इसको ओपन कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर ये रन हो चुका है। मोबाइल में ओपन करना है तो इस क्यू आर कोड को स्कैन करिए, वरना आप क्या कर सकते हैं यहाँ पर प्रेस ए कर सकते हैं, तो ऑटोमेटिकली जो है एमुलेटर में ये रन हो जाएगा। देख सकते हैं आप कुछ इस तरीके से। और मैं यहाँ पर रिलोड कर देता हूँ इसको, तो हमारी एप्लीकेशन भी रिलोड हो जाएंगी, फिर से बंडलिंग इसमें स्टार्ट हो जाएंगी। तो देख सकते हैं आप फिर से हमारे पास आउटपुट वापस से आ चुका है। अब इसके अंदर हमको जो है राउटिंग देखना है, तो राउटिंग कहाँ रहता है, देखिए हमारे पास मेन फाइल कौन सी है, ऐप डॉट जे एस। तो राउटिंग से रिलेटेड सेटअप हम क्या करते हैं, ऐप डॉट जे एस के अंदर रखते हैं। और साथ ही में हमको फिर पेजेस भी चाहिए इसके अंदर, तो हम क्या करेंगे, देखिए क्लाइंट के अंदर रूट डायरेक्टरी में एक कंपोनेंट्स के नाम से फोल्डर बनाएंगे, कंपोनेंट्स, इसमें सारे रीयूजेबल कंपोनेंट्स रहेंगे। सेम उसी तरीके से एक और फोल्डर हम इसके अंदर क्रिएट करेंगे स्क्रीन्स के नाम से, क्योंकि देखिए वेब में आप काम करते हैं तो पेजेस पे काम करते हैं, मोबाइल में हमारे पास होती है स्क्रीन।
तो यहाँ पर स्क्रीन्स के नाम से हम क्या करेंगे, एक फोल्डर बना लेंगे। और हाँ, मैंने आपको जो है एक्सटेंशन नहीं बताया ना, तो आप क्या करें, देखिए यहाँ पर एक एक्सटेंशन का मेन्यू आपको देखने मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, बहुत से एक्सटेंशन आपको देखने मिल जाते हैं। मैं आपको जो है कुछ यूजफुल एक्सटेंशन बता देता हूँ जो कि मैं यूज़ करने वाला हूँ। जैसे कि देखिए ऑटो इम्पोर्ट, इससे क्या होगा, पूरा पाथ लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको सजेशन मिलेगा, उस पर जैसे क्लिक करेंगे तो बाकी का पाथ ऑटोमेटिकली जो है इम्पोर्ट होता रहेगा। उसी तरीके से आप जो है ऑटो रीनेम, फिर ऑटो क्लोज टैग भी डाउनलोड कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है, इसकी कोई इतनी खास ज़रूरत नहीं है। उसके बाद में मेरे पास जो थीम है वो है कम्युनिटी मटेरियल थीम। तो अगर आप यहाँ पे नोटिस करेंगे ना, ये आइकन्स आ रहे हैं, तो यहाँ पर मैंने मटेरियल आइकॉन का इस्तेमाल किया हुआ है, वो भी बता देता हूँ मैं आपको। और मेन पैकेज देखिए यहाँ पर हमारे पास है E S seven plus React Redux React Native snippet, इसको आपको जो है डाउनलोड करना है। तो बार बार आपको जो पूरा स्केलेटन क्रिएट करने की जरूरत नहीं पड़ती है, हमको इसमें काफ़ी सारे शॉर्टकट्स मिल जाते हैं जिनका हम यूज़ कर सकते हैं। कैसे करेंगे थोड़ी देर में मैं आपको बता देता हूँ। मेक श्योर आप जो है इसको डाउनलोड करके रखें। उसके बाद में हम क्या करेंगे यहाँ पर I don't think और हमको कुछ इसमें देखना है। और हाँ, ये मटेरियल आइकॉन थीम, इसका आप यूज कर सकते हैं, काफी सारे आइकन्स का सपोर्ट मिलता है, देख सकते हैं आप। और हाँ, प्रीटियर का भी इसमें इस्तेमाल करेंगे। और प्रीटियर की एक और सेटिंग हम यहाँ पे करने वाले हैं। आप क्या करें, इस गियर आइकॉन पर क्लिक करें, उसके बाद में आपको जाना है मेन सेटिंग में और यहाँ पे आप सर्च करें फॉर्मेट, इतना लिख के आप सर्च करिए और आपको ऑप्शन मिलेगा देखिए एडिटर के अंदर फॉर्मेट ऑन सेव, तो आपको इसको चेक मार्क करना है। तो क्या होगा इससे, जैसे आप कंट्रोल एस करेंगे ना तो आपका कोड ऑटोमेटिकली जो है प्रीटियर की मदद से फॉर्मेट होता रहेगा। अगर आपको नहीं करना है तो आप मैनुअल भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो ये सारे एक्सटेंशन है, मेक श्योर आप जो है इसको डाउनलोड करके रखें। अब एक्सटेंशन कैसे यूज होगा ई एस सेवन का मैं आपको बता देता हूँ। स्क्रीन में हम क्या करेंगे, एक न्यू फाइल बनाएंगे और इसका नाम हम रख सकते हैं होम। अब आप चाहें तो डॉट जे एस एक्स यूज़ कर सकते हैं या फिर जे एस भी यूज़ कर सकते हैं, दोनों इसमें सपोर्ट करता है। तो यहाँ पे मैं जे एस ही रखूंगा इसको। और इसके बाद में आप क्या करेंगे, यहाँ पे सिंपल लिखेंगे R N for React Native, F for functional component, उसके बाद में ई फॉर एक्सपोर्ट। तो जैसे आप ये टाइप करेंगे तो सजेशन भी आपको शो करेंगे। इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो देखिए ऑटोमेटिकली जो है स्केलेटन हमारे पास बन चुका है। अगर इतना ही हम लिखते तो कितना हमारा टाइम पास होता था। तो उसके बदले देखिए एक्सटेंशन काफ़ी हेल्प करता है। अगर आपको और जो है शॉर्टकट्स देखना है तो आप उस एक्सटेंशन की जो है ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन ज़रूर देखें, वहाँ पे काफ़ी सारे शॉर्टकट्स आपको देखने मिल जाते हैं। सेव कर लेते हैं इसको। तो एक पेज भी हमारे पास बन चुका है, देख सकते हैं आप स्क्रीन के अंदर होम के नाम से एक पेज है अपने पास। मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ उसको, यह है हमारा होम पेज। सेव कर लेते हैं इसको। अब हम क्या करेंगे, राउटिंग का सेटअप देख लेंगे। राउटिंग में आपको क्या करना है, सबसे पहले कंटेनर को इंपोर्ट करना है। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे इंपोर्ट समथिंग फ्रॉम, उसके बाद में at the rate react dash navigation slash native. इसमें से हमको क्या चाहिए, नेविगेशन कंटेनर। तो देखिए आपको सजेशन भी शो करेंगे नेविगेशन कंटेनर। हम क्या करेंगे, हमारी पूरी एप्लीकेशन को इससे रैप कर लेंगे। कैसे करेंगे, आपको लिखना है नेविगेशन कंटेनर, ओपनिंग और क्लोजिंग टैग। इसके बीच में हम क्या करेंगे, पूरा कंटेंट रैप कर लेंगे। यहाँ से आप इसको कट करके इसके अंदर पेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने इसमें पेस्ट कर दिया, सेव कर लेते हैं इसको। तो सेव जैसे करेंगे कुछ भी चेंजेस आपको यहाँ पर देखने नहीं मिलेंगे। इसके बाद में आपको क्या करना है, नेटिव स्टैक को भी ऐड करना है ताकि आप जो है इसको बता पाए कौन सा पेज इसको रेंडर करना है। कैसे, देखिए मैं आपको बता देता हूँ। आप डॉक्यूमेंटेशन भी देखेंगे तो आपको मिल जाएगा। देखिए हमने यहाँ पर नेटिव स्टैक को भी इंपोर्ट करके रखा है। तो इसको यूज कैसे करना है, सिंपल है। आपको क्या करना पड़ता है, यहाँ पर क्रिएट नेटिव स्टैक नेविगेटर को इंपोर्ट करना पड़ता है। आप इसको जो कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं। सिंपली यहाँ से कॉपी करिए। कॉपी करने के बाद आप इसको यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं। और ये हुक है तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर इसको एक वेरिएबल के अंदर स्टोर करना पड़ता है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर इसको एक वेरिएबल के अंदर स्टोर कर देता हूँ कॉन्स्ट, और मोस्टली इसका नाम रखा जाता है स्टैक। स्टैक के अंदर आप क्या करेंगे, इस फंक्शन का यूज कर लेंगे क्रिएट नेटिव स्टैक नेविगेटर, और इसको आपको कॉल कर देना है। अब आप इसको कहीं से भी यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं बता देता हूँ, ये है राउट्स के लिए। अब इसको यूज कैसे करेंगे, हम क्या करेंगे, इसमें से व्यू सब कुछ यहाँ से रिमूव कर लेंगे, इसकी कोई भी ज़रूरत नहीं है। और जो स्टाइलिंग है इसको मैं कमेंट आउट कर लेता हूँ, बाद में हमको लगेगा इसीलिए मैं इसको कमेंट आउट कर रहा हूँ। बाद में भी कॉपी पेस्ट कर लेंगे इसको, कोई दिक्कत नहीं। इसके बाद में एक और कंटेनर हम बनाएंगे स्टैक की मदद से, तो आप लिखेंगे स्टैक, और जैसे आप डॉट लिखेंगे ना तो तीन ऑप्शन आपके पास शो करेगा, ग्रुप, नेविगेटर और स्क्रीन। नेविगेटर क्या काम करेगा, इसके अंदर आप जो है स्क्रीन को क्रिएट कर सकते हैं। तो ये भी ओपनिंग और क्लोजिंग टैग है। इसके अंदर आपको क्या करना है, एक और स्टैक बनाना है, तो आप जैसे स्टैक लिखेंगे, इस बार हम क्या करेंगे, स्क्रीन का ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे और ये रहेगा सेल्फ क्लोजिंग टैग। इसके अंदर आपको क्या करना है, नेम बताना है। अब ये नेम क्या करेंगे, ये पाथ का काम करेगा, जैसे कि मैंने लिखा होम। इसके बाद में एक और एट्रीब्यूट हमको मिलता है कंपोनेंट। तो देखिए यहाँ पे आपको सजेशन भी शो करेगा। कंपोनेंट के अंदर आप क्या कर सकते हैं, जो भी कंपोनेंट आपको इस राउट पे डिस्प्ले कराना है तो आप यहाँ से उसको करा सकते हैं। कैसे कराएंगे, बहुत सिंपल है। देखिए आपको सिंपली जो है कंपोनेंट को यहाँ पर ऐड करना पड़ता है। और अगर आप ऑटो इंपोर्ट एक्सटेंशन यूज कर रहे हैं ना, तो सिर्फ आपको क्या करना है, यहाँ पे लिखना है होम। होम जैसे लिखेंगे तो देखिए आपको यहाँ पर सजेशन शो करेगा डॉट स्क्रीन स्लैश फिर होम पेज। इस पर जैसे क्लिक करेंगे कंपोनेंट ऑटोमेटिकली इंपोर्ट हो जाएगा। आपके केस में नहीं होता है तो मैनुअली कुछ इस तरीके से आप इसको इंपोर्ट करिए। अब जैसे मैं इसको सेव करूंगा ना, तो इस एमुलेटर में आप नोटिस करें हमारा पेज यहाँ से चेंज हो जाएगा। सेव कर लेता हूँ मैं इसको, सेव। तो देखिए यहाँ पर कुछ इस तरीके से ये शो कर रहा है। और इनिशियल टाइम पे देखिए ये जो हेडर सेक्शन भी शो कर रहा है, तो इसके अंदर हमारे पास ऑप्शंस होते हैं, उनका यूज कर सकते हैं। ऑप्शंस, ये है डबल करली ब्रेसेस, और इसमें हम क्या करेंगे, हेडर शोन को जो है ना इसको हम कर देंगे फॉल्स। तो अब बाय डिफॉल्ट होम पे हेडर शो नहीं करेगा, मगर कोई अदर स्क्रीन आप क्रिएट करेंगे ना तो उसमें बराबर से शो करेगा।
अब यहाँ पे देखिए हमारे पास होम स्क्रीन आ गया, लेकिन व्हाट इफ़ अगर हमारे पास जो है कोई और पेजेस भी हो, जैसे कि मैं क्या करता हूँ एक और यहाँ पे बना लेता हूँ अबाउट के नाम से, अबाउट डॉट जे एस, और इसको भी हम क्या करेंगे React Native फंक्शनल कंपोनेंट बना देंगे। तो आप लिखेंगे R N for React Native, F for functional component, E for export. इस पर क्लिक करेंगे, ऑटोमेटिकली जो है स्केलेटन यहाँ पर बन जाएगा। सेव कर लेते हैं इसको। अब हम क्या करेंगे, राउट्स के अंदर जो है इसके लिए भी एक राउट बना देंगे। सो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ एक और स्क्रीन बना देता हूँ। सो यहाँ पे आप लिखे stack dot screen self closing tag, इसके अंदर जो है आप नेम ऐड कर देंगे। सो यहाँ पे मैंने लिखा नेम और इसका नाम मैं रखता हूँ अबाउट। उसके बाद में कंपोनेंट, कंपोनेंट के अंदर हम क्या करेंगे अबाउट को इंपोर्ट करेंगे। जैसे आप अबाउट लिखेंगे सजेशन आपको शो करेंगे, इस पर क्लिक करिए, अबाउट का पेज भी ऑटोमेटिकली इंपोर्ट हो जाएगा। आपके केस में अगर ये नहीं हो रहा है ना तो आप मैनुअली इसको इंपोर्ट करें कुछ इस तरीके से। सेव कर लेते हैं इसको। जैसे सेव करेंगे कुछ भी इफेक्ट यहाँ पर नजर नहीं आएगा। लेकिन अगर मैं देखिए यहाँ पर स्टैक नेविगेटर के अंदर जो है इनिशियल राउट ऐड कर दूं, क्योंकि देखिए हमको इसके अंदर इनिशियल राउट नेम का भी ऑप्शन मिलता है। जैसे कि मैं यहाँ पर इसको ऐड कर देता हूँ इनिशियल राउट नेम, और यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ अबाउट। इतना लिख के मैं सेव करता हूँ तो इसके बाद में कुछ भी चेंजेस आपको दिखाई नहीं देगा। आपको क्या करना है, यहाँ पर एप्लीकेशन को रिलोड करना है। सो यहाँ पे मैं आर को प्रेस करता हूँ। जैसे आर प्रेस करूंगा तो देखिए अब इनिशियल टाइम पे जैसे हमारी एप्लीकेशन बूट हो रही है तो हमको अबाउट का पेज देखने मिल रहा है। तो मान लीजिए अगर आपको इनिशियल टाइम पे लॉगिन पेज को डिस्प्ले कराना है तो आप यहाँ पर जो है इनिशियल राउट बता सकते हैं। हमारे केस में भी जरूरत नहीं है, सो मैं इनिशियल राउट को रिमूव कर लेता हूँ। सेव कर लेंगे इसको। सेव करेंगे कुछ भी इफेक्ट यहाँ पर नजर नहीं आता है। आपको इसके लिए एप्लीकेशन को रिलोड करना पड़ता है। तो यहाँ से मैं आर प्रेस करता हूँ, हमारी एप्लीकेशन रिलोड हो जाएंगी। और रिलोड होने के बाद देख सकते हैं हमारा जितना भी कंटेंट है वो टॉप पर चिपक के आ रहा है। तो उसको अवॉइड करने के लिए आप क्या करें, देखिए हमारे पास ये जो स्टाइलिंग थी ना उसी के लिए थी, तो आप इसी को जो है अनकमेंट कर ले पहले शुरू, या फिर इसी को कॉपी कर लेंगे और होम में हम क्या करेंगे नीचे इसको पेस्ट कर देंगे, पेस्ट, और इसको अनकमेंट कर लेंगे। अनकमेंट कैसे करना है, राइट क्लिक करके भी कर सकते हैं या फिर कंट्रोल और क्वेश्चन मार्क, तो इससे भी अनकमेंट हो जाएगा। उसके बाद में स्टाइल शीट को हमको इंपोर्ट करना है। सो इसके बाद में आप क्या करें, यहाँ पे लिखें स्टाइल शीट, ये भी इंपोर्ट होगी। उसके बाद में हमको क्या करना है, इसको अप्लाई करना है। सो इस व्यू पे हम क्या करेंगे, स्टाइल का यूज करेंगे, इनलाइन स्टाइल, और इसके अंदर आप क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे स्टाइल्स, जो भी आपने वेरिएबल बनाया। हमारे केस में देखिए यहाँ पर स्टाइल्स के नाम से, तो आप लिखेंगे स्टाइल्स, फिर डॉट लगाएंगे, उसके अंदर हमारे पास कंटेनर की क्लास है। तो इतना लिख के आप क्या करें, सेव कर लें। तो देखिए सब कुछ सेंटर में अलाइन हो चुका है। तो परफेक्टली राउटिंग की फंक्शनैलिटी भी हमारी एप्लीकेशन में एनेबल हो गई। अब हम क्या कर सकते हैं, होम पेज को डिजाइन कर सकते हैं। पहले डिजाइनिंग भी देख सकते हैं, बाद में भी काम कर सकते हैं सर्वर पे। आपके ऊपर है, आपको पहले क्या करना है, सर्वर क्रिएट करना है या फिर यूआई।